सुप्रभात बच्चों, आज हम padparichaykaaudaharan class tenth के टॉपिक पर चर्चा करेंगे। मैं ओम प्रकाश गोस्वामी, केंद्रीय विद्यालय मुजफ्फरनगर। बच्चों, पदपरिचय को समझने से पहले कुछ आवश्यक बातें समझनी होंगी। पद, जब किसी शब्द को वाक्य में स्थान दे दिया जाता है तो वह शब्द ही क्या कहलाता है? पद कहलाता है। या ऐसे कह सकते हैं कि वाक्य में प्रयुक्त शब्द को ही पद कहते हैं। जैसे मोहन होनहार विद्यार्थी है, इसमें मोहन क्या है? पद है, कर्ता पद है। जबकि वाक्य से अलग मोहन क्या है? एक संज्ञा शब्द है। वर्ण, भाषा की सबसे छोटी इकाई क्या कहलाती है? वर्ण कहलाती है। शब्द, वर्णों का सार्थक समूह शब्द कहलाता है। जैसे कमल, यदि इसको इन्हीं अक्षरों को उल्टा कर दिया जैसे लकम, तो लकम से कुछ नहीं समझ में आएगा। यानी शब्द वह वर्णों का सार्थक समूह है जिसका अपना अर्थ होता है। वाक्य, शब्द या शब्दों के सार्थक एवं व्यवस्थित समूह को वाक्य कहते हैं। जैसे सोहन आजकल दिन रात एक कर रहा है, यानी कठिन मेहनत कर रहा है, खूब परिश्रम कर रहा है। पद परिचय क्या है? वाक्य में प्रयुक्त पद यानी शब्द का परिचय देना पद परिचय कहलाता है। यानी वाक्य में कोई शब्द है, उसका वह क्या है, संज्ञा है या सर्वनाम है, क्रिया है, विशेषण है, क्रिया विशेषण है या अव्यय, क्या है वो, वह बताना, उसका प्रकार बताना, उसका लिंग, वचन, कारक, काल, यानी वाक्य में प्रयुक्त किसी पद का, शब्द का व्याकरणिक परिचय देना, व्याकरण के अनुसार उसका परिचय देना क्या कहलाता है? पद परिचय कहलाता है। जैसे नंदिनी अपने माता पिता की आज्ञा का पालन करती है। अब इसमें नंदिनी का पद परिचय देखिए बच्चों। नंदिनी क्या है? नंदिनी संज्ञा है। कौन सी संज्ञा है? व्यक्तिवाचक। वचन कौन सा है? एक वचन। लिंग स्त्रीलिंग। कारक कर्ता कारक। काल यानी टेंस वर्तमान काल। तो उपयुक्त नंदिनी पद का परिचय हुआ। तो इसी तरह से जैसे नंदिनी का परिचय यहाँ पर आपने देखा, वैसे ही किसी वाक्य में प्रयुक्त किसी शब्द का पर, व्याकरणिक परिचय देना क्या कहलाता है? पद परिचय कहलाता है। संज्ञा का पद परिचय बच्चों अक्सर एग्जाम में, परीक्षा में संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, इनके पद परिचय पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले संज्ञा का पद परिचय। संज्ञा का पद परिचय बताते समय क्या क्या चीज़ बतानी चाहिए? संज्ञा, उसका प्रकार, वचन, लिंग, कारक, काल, क्रिया इत्यादि लिख सकते हैं, बता सकते हैं।
संज्ञा, किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान एवं भाव के नाम को संज्ञा कहते हैं। प्रकार, संज्ञा तीन प्रकार की होती है, व्यक्तिवाचक, जातिवाचक और भाववाचक। जैसे आनंद ईमानदार और परिश्रमी छात्र है जो हमेशा सच्चाई के रास्ते पर चलता है। अब इसमें आनंद, छात्र और सच्चाई का पद परिचय करना है, जो शब्द अंडरलाइन किए हुए हैं। ऐसी एग्जाम में भी अंडरलाइन किए हुए शब्द आएंगे जिनका पद परिचय करना होगा। आनंद की बात करते हैं पहले, आनंद तो सबसे पहले क्या लिखेंगे? संज्ञा, फिर उसका प्रकार व्यक्तिवाचक, वचन, एक वचन, लिंग, पुल्लिंग। ऐसे ही छात्र, संज्ञा, जातिवाचक, एक वचन, पुल्लिंग, सच्चाई, संज्ञा, भाववाचक, एक वचन, स्त्रीलिंग। इतना एग्जाम में लिखना सफिशियंट है बच्चों, उपयुक्त है, उचित है। इतना यदि आप लिखेंगे पद परिचय में तो आपको पूरे मार्क्स मिलने की उम्मीद रहेगी, पूरे मार्क्स मिलेंगे इतना लिखने पर। उसका प्रकार, है, संज्ञा, उसका प्रकार, वचन और लिंग, इतना पर्याप्त है और इसी पर आपको पूरे अंक मिल जाएंगे। अब बात करते हैं सर्वनाम का पद परिचय। इसमें किन बिंदुओं का उल्लेख करना चाहिए? सबसे पहले क्या लिखना होगा? सर्वनाम, फिर उसका प्रकार, लिंग, वचन, कारक, काल, क्रिया इत्यादि का उल्लेख करना चाहिए। सर्वनाम, संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होने वाले शब्दों को सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम छह प्रकार के होते हैं, पुरुषवाचक, निजवाचक, प्रश्नवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक और संबंधवाचक। जैसे वह क्या पढ़ रहा है, जो परिश्रम करेगा सो सफल होगा। अब इसमें वह क्या अंडरलाइन हो रहा है, जो और सो अंडरलाइन हो रहा है, इस इनका पद परिचय करना है। तो जैसे वह है, सबसे पहले क्या लिखेंगे? सर्वनाम, फिर कौन सा सर्वनाम है? वह है पुरुषवाचक। और भी लिख सकते हैं, पुरुषवाचक भी तीन प्रकार के होते हैं, उत्तम पुरुषवाचक, मध्यम पुरुषवाचक, अन्य पुरुषवाचक। तो इसमें लिखना चाहो तो ये भी लिख सकते हैं कि अन्य पुरुषवाचक। एक वचन है, पुल्लिंग है, कर्ता कारक है, पढ़ना इसकी क्रिया है। क्या सर्वनाम है, प्रश्नवाचक, एक वचन, पुल्लिंग और कर्म कारक है क्या में। जो सो एक ऐसा सर्वनाम है, संबंधवाचक सर्वनाम है, पुल्लिंग, एक वचन। तो इत्यादि हम सर्वनाम का पद परिचय करते समय लिख सकते हैं और उस पर हमें पूरे अंक मिलेंगे। विशेषण का पद परिचय, जो शब्द किसी संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं? विशेषण कहते हैं। प्रकार चार होते हैं विशेषण, गुणवाचक, संख्यावाचक। संख्यावाचक बच्चों दो तरह के होते हैं, निश्चित और अनिश्चित। परिमाणवाचक भी निश्चित और अनिश्चित दो तरह के होते हैं। और चौथा है आपका संकेतवाचक या सार्वनामिक।
विशेषण का पद परिचय करते समय हमें किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? सबसे पहले क्या लिखना चाहिए? विशेषण, फिर उसका प्रकार, फिर उसका विशेष्य यानी संज्ञा सर्वनाम का उल्लेख करना चाहिए, उसका विशेष्य क्या है, लिंग, वचन इत्यादि लिखना चाहिए। जैसे बगीचे में सुंदर फूल खिल रहे हैं, आज कुछ छात्र खेल रहे हैं, मुझे एक लीटर दूध चाहिए। अब इसमें जो शब्द रेखांकित है, अंडरलाइन है, उनका पद परिचय करना है। जैसे सुंदर विशेषण है, गुणवाचक, सबसे पहले क्या लिखेंगे? विशेषण, फिर उसका प्रकार यानी गुणवाचक, फिर उसका लिंग, पुल्लिंग, बहुवचन और फूल इसका क्या है? विशेष्य है। सुंदर किसकी विशेषता बता रहा है? फूल की। तो जिसकी विशेषता बताई जाती है उसको क्या कहते हैं? विशेष्य कहते हैं। कुछ विशेषण है, संख्यावाचक है। अब इसमें संख्या क्लियर नहीं है, इसलिए कौन सा आएगा? अनिश्चित संख्यावाचक होगा। पुल्लिंग, बहुवचन और छात्र क्या है? विशेष्य। एक लीटर विशेषण परिमाणवाचक विशेषण है और निश्चित परिमाणवाचक विशेषण है, क्योंकि यहाँ पर संख्या क्लियर है। कितना लीटर? एक लीटर। पुल्लिंग है, एक वचन, और एक लीटर किसका विशेष्य है? किसका विशेषण है? दूध का। तो दूध क्या हुआ यहाँ पर? विशेष्य, यानी जिसकी विशेषता बताई जाती है वो विशेष्य कहलाता है, और जो विशेषता बताई जाती है वो क्या कहलाता है? विशेषण कहलाता है। आगे चलते हैं बच्चों, क्रिया का पद परिचय की बात करते हैं। वाक्य में प्रयुक्त शब्द के जिस रूप से किसी कार्य का करने या होने का बोध हो उसे क्रिया कहते हैं। यानी शब्द का वह रूप जिससे किसी कार्य के बारे में पता चले उसको क्रिया कहते हैं। इसके प्रकार देखिए, अकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया, द्विकर्मक, प्रेरणार्थक, यौगिक या संयुक्त क्रिया, सहायक क्रिया और नाम धातु। अकर्मक, बच्चों जब वाक्य में कोई कर्म ना हो तो उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। वाक्य में जब कोई कर्म आया है, ऑब्जेक्ट आया है, तो वो क्रिया कैसी कहलाएगी? सकर्मक। द्विकर्मक, जब वाक्य में दो कर्म आए हों तो दो कर्मक क्रिया कहलाएगी। प्रेरणार्थक, जब कर्ता किसी कार्य को स्वयं न करके किसी और से करवाता है तो वह प्रेरणार्थक क्रिया कहलाती है। यौगिक या संयुक्त क्रिया, जब दो क्रिया एक साथ आती हैं, जैसे उछलना, कूदना, आना जाना, तो जब दो क्रिया एक साथ आती हैं तो उनको यौगिक या संयुक्त क्रिया कहते हैं। नाम धातु, यानी जब संज्ञा से क्रिया बनती है, जैसे टहलना, लतियाना, जब संज्ञा से नाम से क्रिया बनती है तो उसको नाम धातु क्रिया कहते हैं। मुख्य बातें क्रिया, प्रकार, लिंग, वचन, कर्ता, वाच्य, काल इत्यादि का उल्लेख कर सकते हैं, बता सकते हैं क्रिया का पद परिचय करते समय। जैसे वह जोर जोर से हंस रहा था, अनुराग दूध पी रहा है, मैंने नाई से बाल कटवाए। अब इसमें जो शब्द अंडरलाइन है उनका पद परिचय करना है। शिक्षिका ने विद्यार्थियों को व्याकरण पढ़ाई, हंस रहा था, क्रिया लिखेंगे सबसे पहले क्रिया, अकर्मक क्योंकि इसमें कर्म नहीं है, अकर्मक, पुल्लिंग, एक वचन, वह करता है और भूतकाल काल है, टेंस है। पी रहा था, क्रिया, सकर्मक, क्योंकि क्या पी रहा था? दूध, तो इसमें कर्म है, तो यहाँ क्रिया कैसी कहलाएगी? सकर्मक। पुल्लिंग, एक वचन, कर्ता, अनुराग और वर्तमान काल। कटवाए, सबसे पहले क्रिया, फिर कैसी क्रिया? प्रेरणार्थक, क्योंकि बाल हमने खुद नहीं काटे, नाई से कटवाए, तो जिस काम को हम खुद नहीं करते किसी और से करवाते हैं, तब वहां पर क्या होती है? प्रेरणार्थक क्रिया होती है। बहुवचन, पुल्लिंग और भूतकाल है। पढ़ाई, सबसे पहले क्रिया लिखेंगे, कौन सी क्रिया है? द्विकर्मक, क्योंकि इसमें दो कर्म है। शिक्षिका ने विद्यार्थियों को व्याकरण पढ़ाई, इसमें विद्यार्थी और व्याकरण ये दो ऑब्जेक्ट हुए, इसलिए यहाँ पर क्रिया कैसी कहलाएगी? द्विकर्मक क्रिया कहलाएगी। लिंग, स्त्रीलिंग, एक वचन, शिक्षिका करता हुई यहाँ पर शिक्षिका, और टेंस यानी काल क्या हुआ? भूतकाल। क्रिया विशेषण का पद परिचय। जो शब्द क्रिया की विशेषता बताते हैं उन्हें क्या कहते हैं बच्चों? क्रिया विशेषण कहते हैं। जो शब्द क्रिया के समय, स्थान, ढंग, तरीका, मात्रा यानी कितना को बताते हैं उन्हें क्रिया विशेषण कहते हैं। इसके प्रकार हैं रीतिवाचक, कालवाचक, परिमाणवाचक, स्थानवाचक। ये चार तरह के क्रिया विशेषण होते हैं जो किसी काम से जुड़ी चार बातें बताते हैं, यानी कोई काम कैसे हुआ, कब हुआ, कहाँ हुआ, कितना हुआ, और इन्हीं चीज़ों को हम क्या कहते हैं? क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे सुहानी धीरे धीरे लिखती है, अनुपम छत पर खेल रहा है, अनुराग चार बजे से पढ़ रहा है, वह फल बहुत खाता है। अब अंडरलाइन शब्द का पद परिचय देखिए, ये सब क्रिया विशेषण है। धीरे धीरे क्रिया विशेषण, रीतिवाचक क्रिया विशेषण, लिखती है क्रिया का विशेषण, छत पर क्रिया विशेषण, स्थानवाचक, स्थान यानी छत, स्थानवाचक, खेलना क्रिया का विशेषण, चार बजे से क्रिया विशेषण, कालवाचक, काल मीन्स समय, समय बता रहा है चार बजे से, तो कालवाचक क्रिया विशेषण, और पढ़ना क्रिया, बहुत क्रिया विशेषण, परिमाणवाचक, खाता है क्रिया का विशेषण। तो यानी इस तरह से ये चार क्रिया विशेषण हुए, रीतिवाचक, कालवाचक, परिमाणवाचक और स्थानवाचक। इनका पद परिचय करते समय हम इस तरह से इनका पद परिचय का उल्लेख कर सकते हैं, लिख सकते हैं। तो ये आपका क्रिया विशेषण का पद परिचय हुआ बच्चों। अब बात करते हैं अव्यय का पद परिचय। अव्यय को अविकारी शब्द भी कहते हैं बच्चों। जो शब्द लिंग, वचन, कारक, काल के अनुसार बदलते नहीं हैं उन्हें अव्यय कहते हैं, इनको अविकारी भी कहते हैं। ये शब्द कभी चेंज नहीं होते हैं, चाहे आप कर्ता चेंज कर दो, क्रिया चेंज कर दो, काल सेंटेंस टेंस चेंज कर दो, लेकिन फिर भी वो शब्द वैसे के वैसे ही रहते हैं। जैसे वाह, अरे, हैं, क्योंकि, इसलिए, तो, फिर, ये सब अव्यय हैं, ये बदलते नहीं हैं। मुख्य बातें, अव्यय अव्यय लिखना चाहिए सबसे पहले, उसका प्रकार और भाव का उल्लेख करना चाहिए। इसमें अव्यय के पद परिचय में बहुत सारी चीज़ें हैं बच्चों, बहुत सारे प्रकार हैं इसके, लेकिन सबसे जो इम्पोर्टेंट है, मुख्य है वो विस्मयादि बोधक जो अव्यय होता है, विस्मयादि बोधक जो अव्यय होता है यह मुख्य है, ज़्यादातर एग्जाम में यही आता है। तो जैसे वाह कितना सुंदर बगीचा है, अरे तुम आ गए, इसमें अंडरलाइन शब्द हैं वाह और अरे। तो यहाँ पर परिचय देखिए इनका पद परिचय, वाह, तो सबसे पहले क्या लिखेंगे, अव्यय लिखेंगे। अब विस्मयादि बोधक अव्यय लिखेंगे। अब इससे कौन सा भाव निकल रहा है, हर्ष का, प्रसन्नता का, तो यहाँ पर लिख देंगे हर्ष सूचक। अरे सबसे पहले अव्यय, फिर विस्मयादिबोधक, और फिर अरे से कौन सा भाव निकल रहा है, आश्चर्य का, सरप्राइज का, आश्चर्य का भाव निकल रहा है तो आश्चर्य सूचक। तो इस तरह से आप अव्यय का पद परिचय कर सकते हैं। धन्यवाद बच्चों, यदि वीडियो पसंद आए, अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर भी करें। थैंक यू, धन्यवाद। ये इस तरह से पद परिचय आप जो आपके चार मार्क्स का आता है एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में, आपको चार में से चार अंक मिलें, ऐसी मैं शुभकामनाएं देता हूं, भगवान से प्रार्थना करता हूं। धन्यवाद।